एक तरप बीजेपी भी लगातार चुनाव परचार अभ्याल में जुटी हुई है तो कॉंग्रेस भी अपनी लगातार प्रतिक्रियां देती नजर आ रही है बैठके लगातार चल रही है आज भी बैठके होनी है क्या अपडेट है देखिए बिलकर टिकेट वितरन को लेकर अब कॉंग्रेस में मन्तन जा रही है दूसरे दिन की बात कने दुकल दिन भर भी सनीवार को लगातार बैठकों का दौर जारी रहा एक एक जलाद देख्ष और जो बिदानसाओ प्रभारी है उनसे खास्तोर से जो स्क्रीन कमेंटी का अद्धक्ष है यतिन भबर सिंग या जो प्रदेश प्रभारी अन्दीफ सूर्जेवाला के साथ ही जो परिविक चक है आजय भलू वो तमाम जो जलाद देख्ष है उनस में नहीं सामिल नहीं होता है उससे पूछा भी जाता है कि आखिर इस प्रत्यासी का नाम इस पैनल में डालने की बज़ए क्या है तो लगातार टिकेट को लेकर मंतन हो रहा है खास्तोर से कल देख्ष हमने गॉलियर चंबल की बात हो जेन सागर संभाग के उसे मुलाकात की है और अभी बार का दिन भी बैटकों का दिन रहेगा दिन पर खास्तोर से भूपाल लबनापरम संभाग की बात हो जबल पर सैडल संभाग की बात हो तो अलग-अलग जदा जलाद देक्षों से और बधान सभाप्रभारियों से जो नामों का पैनल वो लिया जाएगा और एक सूची जो खास्तों से ICC की सर्वे है उससे क्रॉस चेक किया जा रहा है तो लगातार टेक्ट को लेकर मंधन किया जा रहा है उस सर्वे के आधार पर जलाद देक्षों की रिपोर्ट के आधार पर ये टेक किया जाएगा कि कौन सा प्रत्यासी का ओफिशिल प्रत्यासी होगा तो लगातार मंतन जारी है चुनाव समीती की बैठके हो नहीं है और कल की बात करें तो खास्तोर से बिदायक पूर बिदायक सांसदों के साथ बैठक की जाएगी और छे तारीक को स्क्रिणिंग कमेटी की बैठक है तो संभावना यही है कि लगातार दावेदार भी आ स्क्रिणिंग कमेटी अपना काम भी कर रही है जला अध्यक्षका फीडबैक भी लिया जा रहा है वन तूवन चर्चक की जा रही है और उस मंतन के बाद जो नाम निकल कर सामने आएंगे वो कांग्रेस के दिए तुमीदवार होंगे तो यह माना जा रहा है कि जल्दी से ज प्रतियासी है उसका नाम कोशित किया जाएगा तो अब देखना बड़ा दिल्चस्प होगा कि कब तक कॉंग्रेस अपनी पहली सूची जारी करती है